नमस्कार बच्चों मेरे नाम है विशाल तिवारी कैसे हैं आप सब लोग उमीद यही है कि आप लोग बहुत अच्छा हशल कर रहे हैं विद हशलर विशाल तिवारी राइट और सबसे पहले डोल देते हैं डरते हैं क्या चलिए यह सब चीजें होती रहेंगी यह लेक्चर स स्टार्ट करों उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज आपको बतानी है कि इस लेक्चर के साथ 11 की ब्लॉक केमिस्ट्री खतम हो गई है खुशी मनाईए मैं बहुत दीन से नहीं कर रहा था और एक वीडियो एक दिन और डिले हो गया लेकिन मैं बता दिना चाहता हूं कि 11 इन और्गिनिक में दोस्त जो आप ब्लॉक केमिस्ट्री पढ़ते हो वह खतम हो गया है कि सो कम्प्लीट बेटा 11 ब्लॉक केमिस्ट्री खतम हो अच्छा मत तुर पांच और लेक्चर लगेंगे जिसमें 12 का ब्लॉक केमिस्ट्री भी खतम हो जाएगा nitrogen family oxygen family है कि अभी रिविजन भी कराऊंगा वन शॉट भी कराऊंगा टेस्ट भी होंगे हाइडूजन भी होगे प्रैक्टिस भी होगा आपने इस ब्लॉक कंप्लीट कर लिया इसी चैनल पर आप पी ब्लॉक पूरा इन और्गेनिक आपका खतम मिलेगा और अगर आप मेरे से जुड़े हुए हैं तो आपको पता होगा मैंने स्पेशल क्लास पे अल्रेडी कंप्लीट करा दिया है अच्छा नेच्स टार्गेट आपको पता ही क्या है यहां पर बस आईसोमेरिजम नहीं हुआ पड़ा है कोई बात ने इसोमेरिजम यह हमारे पास जब लिए आप मुझे जानते हैं आइए उसको बार जग जगा देते हैं हमस्तारट करते हैं है डो 2 बन में रहовыхिं हम इस्टार्ट करते हैं हाइड्रो कॉर्बान चAPTOR और यह जो हाइडरो कार्वन चैटर आपको पढ़ताता है कि जो आप मेरे से पढ़ लेता है दोसिये उसको आज नहीं कल नहीं NTA के लिए नहीं जन्मो जन्मो तक याद हो जाता है इतना है कि बिटा आपने बच्चों को पढ़ा सकते हो टी बचा सकते हो आपे अच्छा तो आपका oreganie भी फिनिष हो जाएगा ऑगले 30 15 में और inorganic तो बता ही दिया प्लॉख होई-चुका है पूरा की मिच्टि हो जाएगा 5 दिन में और पूरा ऑन चैथरवा अगले 24 15 दिन में मतलब कि मतलब अच्छी खासी लेक्चर चलने वाली अभी आपके मतलब अच्छा खासा सेलेबस किचने वाला है यहां पर अच्छा शेर शोया था इसका मतलब थोड़ी न था कि भाई चुप हो गया वो शेर शोया हुआ था एक कदम पीछे लिया है आप देखना कैसे रोर करते हैं ठीक है मुझे पता है यार आप सब लोग प्यार करते हैं और किसी के भढ़काने में नहीं आएंगे बड़ा ओराता consistent बड़ा ओराता serious बड़ा ओराता यह बड़ा ओराता बहुत बड़ा बड़ा चीज़े बोला जाता है सुनता भी और रिप्लाई नहीं करता हूँ I respect everyone कुछ गलेत फैमिया हुई होँगी clear हो जाएगी आज ने एक साल बाद clear हो जाएगा बट हो जाएगा चलिए अब आते हैं दोस्त physical chemistry की बात उसकी बात अभी मैं करूंगा ही नहीं उवर प्रॉमिसिंग नेचर में जाता ही नहीं हो मेरा बड़ा आदत खराब है यह ओवर प्रॉमिस कर देता हूँ अच्छा यह कर दूँगा वो कर दूँगा और उसमें से होती 10% चीज़ें हैं तो फिर आपको लगता अच्छा यह तो प्रॉमिस के लेक्चर में क्या पढ़ना है इस लेक्चर के साथ ही तो आए यह जो सिलिकेट्स पार्ट है अगर आप पढ़ेंगे अगर पूरा इंसियाटी स्टिक करना चाहते तो सिलिकेट्स फोड़के बाद बाकि पढ़ लिजेगा पट मेरा वही रिकमेंडिशन रहेगा कि सिलिकेट्स पढ़ भी लिजे क्या ही यह 15 मिनिट का ज्यादा टॉपिक लगेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं कंपाउंट्स अब कार्बन पे फिर सीओ टू पे और फिर हाशल करते हैं और कल हम बहुत जवर्दस हाइड्रो कार्बन एक बार तुम पढ़ लोगे मुझे पता है मैं और यहां पर तुम सब लोग जनता आ जाओगे और उसको कराऊंगा भी उसको कराऊंगा भी बिलकुल कराऊंगा से शोया इसका मतलब यह नहीं क्यों सांत हो गया थोड़ा साब पीछे होके और जब रूर करेगा ना तो दुनिया डरेगी फर आये डर आते हैं और पूरा भगा देते हैं और पूरा आपको लगता है कि डर कैसे और अर्गनी का प्रोडक्ट बनता है पता नहीं काईरल हो गया कभी तो मीजो प्रोडक्ट बन गया कभी तो क्या बन गया कभी तो इन इंशोमर बन जाता है पढ़े हो ना मेरे से कभी-कभी तो समझ आती है ना चीजे पिछली बार वाले सीनियर से प्रूछ ले ना इस बार आप खुद एक्स्परियेंस कर लोगे आजाओ आपन अपन क्या कर रहा है अपन अपन क्या कर रहे उसकी बाते जादा करेंगा ठीक है ना यस दूसरों की बाते में ज्यादा बात अपन नहीं पढ़ेंगा आए अधे में Compounds of the Carbon की बात करते हैं Compounds of carbon में सबसे पहले क्या होता है Carbon Mono Oxide आपको पढ़ना है ठीक है ना Compounds of the Carbon में Carbon Mono Oxide आपको पढ़ना है और फिर Carbon Diokside पे जाना है लेकिन carbon monoxide का poisonous nature के बारे में सुना है अगर नहीं सुना है तो इसको समझ लीजिए आगे explain करूँगा carbon monoxide poisonous nature होता है compounds of the carbon में सबसे पहले दोस्त आपको carbon monoxide पढ़ना है मुझे बताओगे क्या? monoxide क्या होता है? बताता हूँ न मैं आपको oxygen से reaction करने के बाद oxide बनता है और oxide क्या होता है? oxygen पर minus 2 charge monoxide का मतलब क्या हुआ? एक single oxygen है monoxide के form में तो carbon monoxide मतलब carbon का oxygen के साथ product है बट monoxide इसलिए single oxygen होगी तो यह होगी बता carbon monoxide कोई problem वाली बात नहीं है ठीक है अब सबसे पहले समझते हैं कि आपके nature में बनेगा कैसे भाई? क्या आपको समझ आ रहा है कि normally तो CO2 बनना चाहिए लेकिन CO बन रहा है मतलब oxygen की कमी है और इसे से production भी होता है कि अगर मैं भरपूर मात्रा में oxygen दे दिया तो CO2 बनता लेकिन अगर मैं limited supply of air दे देता हूँ limited supply of oxygen दे देता हूँ तो CO बन जाएगा oxygen की कमी कर देता हूँ अब यहीं प्याएगा दोस्ट preparation में कि oxidation of carbon यहीं प्याएगा सबसे पहले कि oxidation of carbon carbon की oxidation च्यों बोला ऑक्सिडेशन भाई अरे एडीशन को एडीशन अफ ऑक्सिडेशन हुआ है न तो कभी भी किसी भी कमपाउड में oxygen का एड होना क्या oxidation के लाता है नहीं के लाता हाँ ते क्या हूँ oxidation of carbon ही तो हुआ ऑक्सिडेशन ऑफ carbon in limited supply of air ऑक्सिडेशन ऑफ carbon in limited supply of air बेटा हवा की limited supply कर दी गई है तो क्या oxidation of the carbon हो जाएगा चलो oxidation of the carbon in limited supply of the air तो देखिएगा तो सर यहां पर carbon आ गया मैंने O2 दिया है बट ब्रैकेट में लिखेंगे बेटा limited का है पूरा पूरा भरपूर मातर में दे दिया तो CO2 नहीं बन जाता तो सर जी यहां पर CO बन जाएगा क्या इस reaction को oxidation होना limited supply में उसी को तो carbon monoxide कह देते हैं अच्छा एक और बात बताईए करा कि air कहां उसमें पास करा रहे हैं तो air में सुद्य carbon monoxide की बात कर लेते हैं यह प्योर carbon monoxide कैसे बनता है तो प्योर CO जो है वह obtained होता है dehydration से पानी निकाल देते हैं किस से formic acid से अभी में formic acid के बारे में समझते हैं क्या यह यही formic acid सबको पता है है HCW carbon carboxylic acid with hydrogen is formic acid लिख भी लेते हैं कि सर यह हमारा formic acid है और इस ही formic acid में से मैं वाटर कर रिमूबल तो करना हूं है तो एक हैड्योजन दूसरा हो आप यहां से वाटर निकाल के देखो पहला है दूसरा एक oxygen तो बचेगा क्या carbon monoxide ही तो बचता है भाई यह carbon monoxide बन गया प्लस water आपके पास रिलीज हो जाएगा प्लस water आपके पास तो carbon monoxide प्लस water रिलीज हो जाएगा और यह जो carbon monoxide है क्या यह pure है और यह जो carbon monoxide है क्या यह pure है कि नहीं बिल्कुल pure है क्यों पानी सारका सारे निकल गया बचा क्या इसमें कोई भी बाहरी o2 का पास नहीं किये तो बाहर से impurity जाएगा नहीं तो formic acid में से h2 निकल गया तो निकल गया तो बच्चा co that is pure यहां भी इस statement को पूरा करेंगे pure co is obtained by dehydration of formic acid बोलो समझ आ रहा है कि नहीं हां अच्छा यह जो dehydration हुआ है अपने आप थोड़ी होगा कोई तो चाहिए होगा जो इसमें से पानी खीच ले कौन है वो कौन है जो सपनों में आया कौन है जो formic acid में से पानी निकालता है पीटे कहीं से भी पानी निकालना हो हम dehydrating agent लेते हैं आप समझते हैं फोम समझते हैं फोम को पानी पर भीगाओगे तो सारा सारा पानी एब्जॉर्ब कर लेगा जैसे पानी डालोगे तो पता भी दीखेगा भी नी तो वह जो टेंटेंसी अब्जॉर्ब करने की वाटर के अब्जॉर्ब करने की दिहाइड्रेट करने की पानी निकाल लेने की उसी को गहते है dehydrating agent with conch H2SO4 with conch H2SO4 और bracket में लिखेंगे बिटा dehydrating agent with conch H2SO4 और bracket में लिखेंगे बिटा dehydrating agent कोई दिक्कत वाली बात ने है प्योर carbon monoxide water निका लोगे pure CO बनेगा और यहाँ पे निकल गया कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अच्छा अब एक commercial production होती है इसका इसको commercial ही कैसे बनाए अगे जब जब आपको commercial production समझना होता है न मैं इधर आ जाता हो ताकि आप लिख पाओ जब आपको pure carbon mono जब जब आपको commercial ही बनाना होता है तो commercial production में बस यह ध्यान रखना है कि फाइदा की चीज़ों फाइदे की चीज़ का मतलब है सर कि जाना से ज्यादा आपको benefit हो कम खर्च निकले और profit जादा हो ठीक है कम खर्च निकले और profit जादा हो आईए यहां पर बात करते हैं commercially आईए यहां पर बात करते हैं कि commercially हम इसको कैसे बनाते commercially पानी तो मुफ्त का है कहीं से भी आप ले सकते हो सो कोक में water यहां पर क्या करो steam pass कर दो कोक आपके पास क्या है वो है आपके पास red hot coke या फिर simple लिखेना है hot coke बहुत high temperature पर आप carbon लेते हो hot coke अब उसको आप steam पास कर देते हो H2O gas पर आप क्या पास कर देते हो steam पास कर देते हो ठीक है ना तो यहां से आजाएगा सर आपके पास high temperature मतलब 473 Kelvin से 1273 Kelvin तक आप अगर देखोगे तो यहां पर carbon monoxide का carbon है यहां पर steam है तो यहां पर carbon monoxide अच्छा steam में क्यों carbon monoxide बना अगेन यह वेपर थें वेपर थें आप steam में high temperature है तो सारा सारा oxygen नहीं करेगा limited supply मिलेगा अगेन तो CO बन जाएगा ठीक है और साथ में दोस्त H2 gas अलग से release हो जाता है यहां hydrogen H2 जो दिख रहा है आपको अलग से रिलीज हो गया CO plus H2 बोलो कोई दिक्कत नहीं है इसी CO plus H2 को हम क्या बोलते है दो water gas इसी CO2 CO plus H2 क्या बोलते है बेटा water gas और इसी को हम क्या बोलते है दो syngas अगर CO plus H2 one is to one ratio में है तो water gas होता है अधर देन one is to one होता है तो उसको syngas कहते हैं कॉमर्सियल प्रोडक्शन क्या होता है मित्रों तो सर कॉमर्सियल प्रोडक्शन बड़ा सिंपल है कि बेटा hot coke में steam pass कर दो CO plus H2 बन जाता है water gas और syngas कॉमर्सियल प्रोडक्शन में hot coke में CO आपको steam pass कर दो CO plus H2 हो गया water gas और syngas इसको बोलते हैं कॉमर्सियल अगर मान लिए steam के जगा में air pass कर दो तो producer gas बनता है आईए न समझाते हैं आपको कि अगर में steam के जगा लिखिए यह अगर में carbon plus O2 plus N2 air pass कर दो O2 gas होता है N2 gas होता है carbon solid होता है carbon solid होता है तो सर यहां भी अगें highest temperature देना होगा 1273 Kelvin अधियां रखिए 4 times N2 gas दिया जाता है 2 carbon होगा आपके पास बनेगा फाइनली twice CO plus 4 N2 gas twice CO gas plus 4 N2 gas और यह आपका क्या है producer gas तो दो तरह की gas आप बना सकते हैं एक होता है water gas sin gas और दूसरा होता है producer gas commercially आप इसको इस तरह से बना सकते हैं क्यों commercially क्योंकि नहीं पानी में आपका पैसा लगा नहीं air में आपका पैसा लगा और और सी यह बनने का तयार भी हो गया बस यहां से इस टू गैसा प्रिमूब करना लिजिए और यहां से water gas और producer gas का formula पूछा जा चुका है water gas का production भी पूछा जा चुका है producer gas का production पूछा जा चुका है कितना important है यह देख लिजिए आप और प्रोडूसर गैस कैसे बना है इफ एर इस पास्ट अगर हम एर को इफ एर इस पास्ट इन प्लेस ऑफ इस्टीम तो आपके पास प्रोडूसर गैस आ जाता है अगर हम इस्टीम के जगह एर पास कर देते हैं तो दोस्त आपके पास प्रोडूसर गैस आ जाता है तो commercially ये आपके पास बन जाता है कोई problem वाली बात नहीं है अच्छा water gas और producer gas पे इतना सवाल आते क्यों है ये इतना important है क्या बेटा ये बहुत अच्छा fuel का काम करता है water gas और producer gas जो है ये high amount of energy produce करते हैं और ये तीसे लिए fuel का काम करते हैं industrial fuel होते हैं ये water gas and producer gas are water gas and producer gas are water gas and producer gas are very important water gas and producer gas are very important very important industrial fuel तो बेटा बहुत important industrial fuel होते हैं water gas and producer gas are very important industrial fuel water gas and producer gas are very important industrial fuel कोई परिशानी वाली बात नहीं है ये बहुत अच्छे industrial fuel होते हैं इसलिए इसका production, इसकी structure, इसका ratio ये सब बहुत important है इसका formula बहुत ज्यादा important है आई अब carbon monoxide जो है उसका रंग कैसा है क्या रंग शर्बतों का है क्या इसका test कैसा है क्या मीठे घाट का पानी क्या है दोस्ति ये तो दोस्त ये बे रंग है दोस्त इसकी जिन्दगी हमारी और आपकी जैसे बे रंग पड़ी है मलदा आप कलर लेस बे रंग शी जिन्दगी हो पड़ी है इसकी कलरलेस है कोई सोगंद नहीं है इसके अंदर तो बेटा ये और लेस अब पानी के अंदर है कि नहीं सो colorless orderless and water के अंदर बेटा इन-soluble होता है colorless orderless and water in-soluble अच्छा एक बाद बिताए कार्बन monoxide में कार्बन की oxidation state बता पाएंगे क्या जेकि जनरल की बात करते हैं अब कार्बन monoxide oxidation state debatable हो जाएगा प्लस-ट्ू-ब्लस-थरी आप इतना समझे कि प्लस-फьहर् तो नहीं है कार्बन का highest oxidation state प्लस-फॉहर् होथ है हाँ प्लस-फॉहर् तो नहीं है carbon reducing agent हुआ ना तो बेटा carbon monoxide is a powerful reducing agent carbon monoxide is a powerful reducing agent carbon monoxide क्या है आपके पास it is a powerful reducing agent ठीक है चलिए आपके पास यहां पर clarity आ गई carbon monoxide क्या है powerful reducing agent क्योंकि यह खुद का reduction और जो खुद का oxidation कर रहा है दूसरों का reduction करेगा और करने वाले को reducing agent कहते है अच्छा यह इतना अच्छा reducing agent है कि metallurgy के अंदर भी आप इसको पढ़ोगे smelting of the iron topic में कि वहां पर oxide और को reduce करता है यह इतना अच्छा reducing agent है powerful reducing agent used in extraction of metal used in extraction of metal from oxide metallurgy में जब भी metal oxide से used in extraction of metal from जब भी बेटा metal oxide से metal बनाना पड़ता है जब भी metal oxide से metal बनाना पड़ता है reduction कराना पड़ता है तो वहां पर हम इस carbon monoxide का हम इस्तेमाल कर लेते हैं इस carbon monoxide का इस्तेमाल करते हैं जैसे माल लीजें यह क्या है Fe2O3 उसको हम carbon monoxide से reaction करा देते हैं क्या यह reduction reducing agent है क्या यह reduce कर देगा तो सामने वाले से oxygen हटा देगा तो Fe2O3 से Fe अलग कर देता है और विटा आपके पास CO2 अलग कर देता है बैलन्स करने की जोड़त आप पढ़ेंगे ZNO यह भी NCIT में दिया हुआ है कि जिंक प्लस CO2 जब भी CO आपके पास मिलें भाई सामने वाले oxygen के removal करा देगा reducing agent है बोलो रटना मना है reducing agent है oxygen का removal करा आएगा बोलो ठीक है CO के structure के बारे में किसको क्या ख्याल है कि carbon monoxide कैसे बनता है क्या structure होता है अगर यह संभाव है तो क्या यहां पर oxygen के पास loan pair है यहां भी oxygen के पास loan pair है हां जी कि इसका तो octate complete हो गया छे था दो बॉंड बना के दो electron ने लिए 8 हो गया पर carbon के पास चार बॉंड बनना चाहिए दो ही बना हुआ है कि मतलब carbon के पास चार electron थे चार और bond बनने चाहिए तभी तो चार यह लेक्ट्रॉन लेकिए औक्टेट कम्प्लीट करता पर चार यह दो और electron चाहिए इस carbon को अक्टेट कम्प्लीट करने के लिए सो दो और electron कहां से लेता है यह carbon जो oxygen का coordinate bond आप कह दीजे बिल्कुत सही है इसके पास एक ही लोन पर बचेगा बिल्कुल ठीक है समझ गये हैं हाँ अगर मैं इस coordinate bond को अगर मैं इस coordinate bond को कोवलेंट bond में चेंज करूं तो donor पर प्लस acceptor पर minus charge आएगा नहीं आएगा बिल्कुल आएगा यहां पर एक लोन पर आएगा नहीं आएगा बिल्कुल आएगा और मैंने आपको सिखा रखा है जब भी carbon पर negative charge दिखें आंग बंद करके बोल दिजिए उसके पास लोन पर है carbon पर नेगटिव चार्ज का मतलब ही होता है carbon पर लोन पर है तो carbon monoxide में ट्रिपल बंड रहे होते हैं और दोस्त oxygen पर प्लस carbon पर माइनस होता है दोनों पेकेग लोन पर होता है this is the actual structure जिसमें दोनों के अक्टेट कंप्लीट है क्लियर है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है समझ गये है दोस्त यहां पर बोलेंगे कि वन सिग्मा है वन सिग्मा बॉंड है carbon monoxide में वन सिग्मा बॉंड है और बेटा टू पाई बॉंड है ठीक है कोई परिशानी वाली ना बात नहीं है अब चुकी carbon पर क्या है लोन पेर है चुकी carbon पर क्या है दोस्त आपके पास लोन पेर है अब अगर यह लोन पेर है तो किसी को डोनेट कर सकता है किसी को भी यह जो आपके पास जहां पर इलेक्ट्रोन की कम होती है वहां पर यह डोनेट कर सकता है हां तो दोस्त यह कार्बोनील पे डोनेट कर देथा है कार्बोनील क्या होता है सी डबल में कार्बोनील होता है और 습니까 अगा येक्ट्र नेगिटिविटिविटिवूोट जैसे, due to this lone pair, ठीक है, it reacts with metal and form metal carbonyl, due to this lone pair, it reacts with metal, इस lone pair की वज़े से, it reacts with metal and form metal carbonyl, due to this lone pair, it reacts with metal and form metal carbonyl, तो भेटा, इसको हम metal carbonyl कहते हैं, इस lone pair की वज़े से, it reacts with metal and form metal carbonyl, कोई दिक्कत नहीं है, आईए, अब शुरुवात में मैंने आपको बताया था, last statement पढ़ना है, शुरुवात में और यह बिटा आपकी, और biology में भी पढ़ते हो, यह poisonous nature का है, तो जब यह poisonous nature का है, और blood से reaction करता है, तो क्या यह carboxy hemoglobin बना देता है, दो तरह की gases है, oxygen और carbon monoxide, oxygen जब blood से reaction करता है, या hemoglobin से reaction कर है बलड के अंदर हीमोग्लोबिन से है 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 सिज़ा paint oxygen करता है तो oxy 보세요 करता है तो oxygenlle pi K a can carbon carbon monoxide करता है तो carboxy Emil संथा इस प्रेंगे जब आस लेते हैं तो जब आप सांस लेते हैं तो जब मनोखसाइड इनहेल करते हैं तो blood में, hemoglobin में carboxy hemoglobin बनने लगता है क्योंकि वो stable product है तो oxy hemoglobin हटेगा carboxy hemoglobin बन जाएगा और blood के पास oxygen आ रहे तो एक time के बाद सांस थमने लगेगी तारे दिखने लगेगे भगवान के पास जाने की तमन्ना जागने लगेगी और ये सब होते होते बेटा राम नाम सत्य है हो जाएगा तो carbon monoxide ये poisonous nature का होता है इसलिए बोला जाता है कि carbon monoxide is poisonous in nature carbon monoxide is poisonous carbon monoxide is poisonous in nature कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ठीक है it forms carboxy hemoglobin बेटे क्या करता है it forms carboxy hemoglobin carboxy hemoglobin it forms carboxy hemoglobin ये जो carboxy hemoglobin होता है it forms carboxy hemoglobin which is 300 times more stable than oxy hemoglobin it forms carboxy hemoglobin which is 300 times more stable which is 300 times more stable than oxy hemoglobin और जैसे ही oxyhemoglobin खतम हुआ, सांसे थमने लगेंगी, और बेटा तारे दिखने लगेंगे, और लिट्स तु देथ हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो it forms carboxyhemoglobin, which is 300 times more stable than oxyhemoglobin, leads to death, clear, कोई परिशानी नहीं है, सर, carbon monoxide आपका यहीं पे, टाइटाइम फिश, खतम हो गया, अब आ जाते हैं, next compound आपके पास, carbon dioxide, फिर carbon पूरा खतम हो जाएगा, silicon का बड़ा चोटा है, silica और silicates, बड़ा चोटा है, आईए, carbon dioxide की बात कर लेते हैं, बेटे, carbon dioxide किसको कहते हैं, सबको पता है, बड़े लंबे अर्से से आप पढ़ते आ रहे हैं, carbon के पास 2 oxygen है, carbon dioxide, आईए, आईए, अब यहाँ पे, carbon monoxide, limited supply of the air हुआ था, और incomplete oxidation हुआ था, लेकिन अगर मैं complete combustion करा दूँ है, complete oxidation करा दूँ, तो क्या carbon dioxide बन जाएगा, आईए, complete combustion of carbon, complete combustion, combustion बोलो, oxidation बोलो, बात देखिए, complete combustion of carbon, carbon की केस में बात देखिए, वैसे, oxidation and combustion are both different थे, but carbon के केस में बनता तो वही है, so complete combustion of carbon, and carbon containing compound, complete combustion of carbon, and carbon containing compound, in excess of air, बेटा, वहाँ पे air का हम बहुत, in excess of air, इसको हम कहेंगे बेटा, carbon dioxide, जैसे माल लिजे, carbon solid है, वहाँ पी मैंने O2 gas limited लिया था, बट यहाँ पी मैं फराटेदार भरपूर मात्रा में लिया है, तो carbon dioxide बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, अगर carbon containing compound भी हुआ ना, उसका भी हम oxidation या combustion करा दें, तो बेटें, यहाँ पे combustion कराने पे, CH4 gas प्लस CO2 gas बनता है, किसने बोला, CO2, CH4 बनता है, गदेडो, CH4 से CH4 बनेगा, water gas, हाइड्रो कार्बन का combustion से water और CO2 बनता है, ठीक है, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं, यह तो हो गिया, normal preparation की बाइसा, आपने carbon solid लिया, या फिर carbon containing compound लिया, उसका combustion करा दो, तो carbon oxygen मिलके CO2 बनेगा, यहाँ पे hydrocarbon बने carbon का oxygen वाला प्रड़क्त, hydrogen का oxygen वाला प्रड़क्त, सो carbon का oxygen वाल प्रड़क्त, यह बन गया, combustion कराने से oxygen वाला प्रड़क्त बन जाएगा, next, laboratory preparation की बात करते हैं, कि carbon dioxide को laboratory में कैसे बनाया जाता है, carbon dioxide को बेटा, laboratory के अंदर, laboratory preparation, ठीक है, तो carbon dioxide को कैसे हम laboratory में बनाते हैं, आईए, तो सर जी, carbon dioxide में, laboratory में बनाने का तरीका है, कि हम calcium carbonate, चूना पत्थर, CaCO3, इसको हम acid दे देते हैं, reaction रटना मना है, calcium जो है बेटा, वो plus 2 है, Cl minus 1 है, क्रिस क्रॉस होगा, CaCl2 का formation होगा, calcium carbonate जो है, तो यहाँ पर यह CaCl2 का formation हो जाएगा, और यहाँ पर आप देखरें, H plus है, CO3 minus 2 है, अगेन क्रिस क्रॉस होगा, H2CO3 बनेगा, लेकिन, H2CO3 वापस तूटता है, और H2O और CO2 दे देता है, H2CO3 वापस तूटता है, और दोस्त आपके पास H2O और CO2 बन जाता है, बेसिकलिए हमारे पास यह CO2 ही तो चाहिए, और CO2 का फार्मेशन हो गया है, अच्छा एक बात बताईए, इसको हम प्यार से इसका common name limestone बोल देते हैं क्या, वहाँ पर जो NCRT वहाँ पर लिखा गया है, adding acid to limestone, कितना अंग्रेज वाला लाइन है, adding acid to limestone, अरे भई साम, limestone लो, acid वहाँ डाल दो, क्रिस-क्रोस करा दो, प्रोड़क्ट वहाँ मिल जाएगा, बोलो ठीक है क्या, अच्छा अब इसके रंगत की बात करते हैं, अब इसके बारे में बात करते हैं, कि colorless है, कि orderless है, कि testless है, रंग सर्वतों का है, कि मीठे घाट का पानी है, कैसा है, दोस्त, CO2 वो कभी चख के देखे हो, कोई चख नहीं सकता, दोस्त, colorless पाया गया है, जो साइंटिस्टों ने इकाम किया है, इन पर, उन साइंटिस्ट ने colorless बता के गए हैं, और बेटा दुरगंध ही न होता है, और लेस, टेस्ट के बारे में कोई इस पर कमेंट नहीं है, कोई नहीं किया होगा, या फिर कोई टेस्ट का नहीं निकला होगा, पता नहीं है, जो भी है, colorless है न, orderless है था, CO2, चलिए सर, CO2 भी कोई colorless, अच्छा, लेकिन, CO2 को जलाओगे, तो उसका flame color आता है, वो आगे oxygen पढ़ना है, CO2 ऐसे colorless है, बट जब हम इसको heat करेंगे, जलाएंगे तो उसका flame color अलग आएगा, वो oxygen family में पढ़ना है, उसी तरह carbon monoxide colorless है, बट जलाने पे उसका color अलग आता है, वो oxygen family में पढ़ेंगे, वो oxygen के compound से पढ़ेंगा, ठीक है सर, तो यहां तक तो इस syllabus में तो इ मजदार हो चुके हैं, और इसका reaction आप खुद मुझे बता सकते हैं, पट फिर भी carbon dioxide gas की, आप water से reaction कराओगे, क्या बनेगा, आइए समझा देते हैं, carbon plus 4 में oxide है, oxide में पानी मिलाने से oxo acid बनता है, plus 4 का oxide पानी मिलाने से बेटा H2CO3 का formation हो जाएगा, plus 4 का oxide, अरक का हुआ, बैटरी खतम हो गई, हाँ जी, apple pencil की बैटरीया खतम हो गई, तो carbon dioxide जो है, plus 4 में है, यहाँ पे water की बाद oxo acid बनेगा, plus 4 वाला oxo acid बनेगा, H2CO3 का formation होता है, ओके, H2CO3 का formation होता है, ओके, आईए, बेटे, यह क्या है H2CO3, बेटा यह है carbonic acid, यह क्या है H2CO3, बेटा यह carbonic acid है, कोई दिक्कत नहीं है, बेटा यहाँ पे यह carbonic acid है, कोई दिक्कत नहीं है, आईए H2CO3, it is a carbonic acid, H2O plus CO2, H2CO3 Carbonic Acid हो जागा, reaction with water अच्छा जी, अच्छा जी, अच्छा जी Carbonic Acid के बारे में खास ख्याल है कि सर ये Dibasic Acid होता है कैसे मैं बता देता हूँ Carbonic Acid कुछ इस तरीके से अपना product बना के रखता है C double bond O, beta OH Carbonic Acid, CO3 है न, OH, OH, OH H2CO3, बिल्कुछ सही है So, दोनों hydrogen more electronegative से जुड़ा है पानी पढ़ते ही, भाई साब, H+, H+, पर रिलीज होगा, it is a Dibasic Acid पानी पढ़ते ही, बेटा, ये H+, रिलीज करेगा, और it is a Dibasic Acid, कोई प्राबलम वाली बात नहीं है पानी पढ़ते ही, बेटा, वो 2H+, लीज करेगा, और it is a Dibasic Acid, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ठीक है In fact, मैं आपको बताऊं तो जो H2CO3 होता है महराज, वो जैसे ही मैं इसको पानी में डालूंगा, तहब ये first time, 1H+, लीज करेगा, 1mol of water extracts 1H+, तो यहाँ पे HCO3- का formation करेगा प्लस H+, लिखो, या H3O+, लिखो बात तो एक ही है, ठीक है सर जी, HCO3- जो है, उसकी reaction में वाटर से कराऊंगा, तो बेटा, product बनेगा CO3-2+, आपके पास H3O+, बन जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ना हाँ जी, तो सर, डाई basic acid का यहाँ पे proof भी है, कि H2O3- को पानी में डालने के बाद एक-एक करके वो H+, आसानी से release कर देता है, एक-एक करके H+, आसानी से release कर देता है ठीक है, so it forms carbonate here, H2O+, में डालने के बाद, finally 2H+, release कर दे, एक उपर the blood maintain करने के लिए कौन सा buffer system इस्तेमाल होता है, ठीक है, आईए कि आपके blood की pH को maintain रखने के लिए, body में blood की एक pH होती है, measured pH होती है, जिसको maintain रखते है, ठीक है, उस body में blood की pH को maintain करने के लिए buffer system इस्तेमाल होता है, मैं फिर existence ही खतरे में आ जाता है chemistry के बिना blood ही नहीं रहेगा pH ही नहीं रहेगा blood का तो कैसे exist करोगा तो तुम doctor भी नहीं बन सकते बिना chemistry के कहने का मतलब chemistry जो पढ़ाते हैं वो सब लोग इतने great कैसे हो सकते हैं आच चली next आज आते हैं आपके पास कि यह जो carbonic acid है H2CO3 और दोस जो है आपके पास HCO3 minus carbonic acid और HCO3 minus एक buffer system होता है buffer system carbonic acid और HCO3 minus जो buffer system होता है it helps to buffer system यह क्या होता है it helps to maintain it helps to maintain pH of the blood it helps to maintain pH of blood बेटा blood की pH को maintain करने के लिए अच्छा blood की pH कितनी होनी चाहिए biology का question blood की pH कितनी होनी चाहिए तो बेटे blood की जो pH है वो 7.262 7.42 तक maintain होनी चाहिए 7.262 7.42 तक maintain होनी चाहिए ठीक है और उसको कौन maintain करता है buffer किसका buffer यह HCO3 minus इसको bicarbonate iron बोल सकते हैं carbonate और bicarbonate iron का जो buffer system है ठीक है ठीक है क्लिर है कोई परिशानी वाली बात नहीं है अच्छा carbon dioxide का इस्तेमाल photosynthesis में किया जाता है अच्छा जी carbon dioxide का इस्तेमाल photosynthesis में किया जाता है आईए समझाते हैं आपको कि carbon dioxide का इस्तेमाल photosynthesis में भी किया जाता है प्रकास संसलेशन CO2 is used in photosynthesis अगेन बेटा अगर हम यहाँ पर carbon dioxide नहीं पढ़ाएं तो photosynthesis botany में क्या पढ़ोगे तो सब आई साथ CO2 is used in photosynthesis कैसे आईए समझाते हैं आपको जो photosynthesis की बारे में समझ लेते हैं कि जो green plants क्या करते हैं photosynthesis में converts atmospheric CO2 green plants converts atmospheric CO2 into carbohydrates green plants convert atmospheric CO2 into carbohydrates such as glucose into carbohydrates such as glucose अच्छा जी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है आईए जो हमारे पास carbon dioxide है जो हमारे पास water है उसके reaction हम करते हैं बेटा H new और क्या chlorophyll भी होता है chlorophyll अच्छा जी तो भाई साब ये प्रकास sensation जो photosynthesis है उसके अंदर आपके पास glucose बन जाता है C6H12O6 प्लस आपके पास O2 और प्लस बेटा आपके पास water देता है इसी महान carbonic इसी महान compound को हम glucose का नाम देते हैं अब CO तो आपके पास जो carbon monoxide था वो तो poisonous था क्या carbon dioxide भी poisonous है अरे नहीं बेटा इतनी इस्तेमाल तो कर रहा है और पूरा plants photosynthesis पूरा plants ही जिन्दा है इसके पूरा आपके पास life ही जिन्दा है इस CO2 के basis पे तो बेटा CO2 is non-poisonous कोई भी इस ये poisonous नहीं होता है CO2 is non-poisonous अच्छा लेकिन ये तभी तक non-poisonous है जब तक इसका amount sufficient है अगर ये एक sufficient amount से इस CO2 के amount बढ़ाया गया अगर atmosphere में carbon dioxide बढ़ा अगर atmosphere में carbon dioxide बढ़ता है तो क्या होता है सहाब atmosphere का heat बढ़ बढ़ जाता है अगर atmosphere में carbon dioxide बढ़ जाता है तो क्या होता है atmosphere का heat बढ़ जाता है ठीक है if CO2 in atmosphere increases अगर CO2 carbon if CO2 in atmosphere increases अगर बेटा carbon dioxide atmosphere में बढ़ जाता है 읽 a sen Nicholas this is called greenhouse effect this is called यह आगे environmental chemistry में पढ़ाऊंगा greenhouse effect अगर मान लिजे आप इतना जादा carbon dioxide release कर रहे हैं इस atmosphere में कि sufficient amount of oxygen को sufficient level of oxygen को हम cross कर जाते हैं carbon dioxide बढ़ने लगता है इस earth में सो बेटा हम इसको कहते है greenhouse effect ठीक है न heat बढ़ जाता है आपके system का क्योंकि CO2 के tendency होती ही heat को absorb करने की सो अगर atmosphere के अंदर बहुत CO2 होगा तो बहुत heat आएगा बहुत heat आएगा तो आद देख रहे हैं कि गर्मियों में यसा लगता है जल जाएंगे हम बाहर जाओगे तो इसी वजह से क्योंकि CO2 का मात्रा हम बढ़ा रहे हैं क्योंकि हम बहुत carbon dioxide road पे छोड़ रहे हैं ठीक है तो रोड पे निकल ही नहीं सकते बिना इसी के रही नहीं सकते ठीक है तो वो system से अपने को बचना है और इसलिए हम environmental chemistry पढ़ेंगे अच्छा 2020 में 2020 में एक match तो column आया था chemistry में और वहाँ पे पूछा गया था कि carbon dioxide का solid form क्या होता है वो यहीं से पूछा गया था दोस्त कि CO2 is obtained in solid form बेटा CO2 जो है वो solid form में obtained होता है CO2 is obtained in solid form as dry ice तो बेटा dry ice की तरह CO2 को हम obtained करते हैं ठीक है चलिए next dry ice का इस्तिमाल कहां होता है तो बेटा refrigerator के अंदर dry ice is used as refrigerant और यह भी पूछा गया है कि उसका इस्तिमाल क्या है तो carbon dioxide solid form में dry ice होता है और इसके इस्तिमाल हम liquefy करने के लिए करते हैं मतलब ठंडी करने के लिए करते हैं refrigerant की तरह करते हैं अच्छा जी CO2 का structure किसको किसको पता है सर सीओ टुका structure यही तो है सर जी कितने हैं दो सिगमा है और दो पाई बॉन्ड है यहां पर दो सिगमा है क्या इसको हम SP hybridization बोल सकता हूं बिल्कुल बोल सकते SP hybridization और अगर यह SP hybridization है तो बेटा यह linear होगा या नहीं होगा बिल्कुल I know यह ब्लियर होगा अहीं कि यहांपि मुझे बताइं है कि यहांपर पी पाई- 29 में back क्यूए और बेटा दो रप रभाई बनेंगे कि अच्छा एक और बात बात बताओ पोळर है कि यकोण और है कैसे पता चलेगा तो भाई-सहाब एक और चीज बेटा, less से more electron negative, less से more electron negative, दोनों bond same है, दोनों का dipole same है, cancel out each other, equal and opposite vector cancel out each other है, तो भाई साब, mu is equal to zero है, ये एक non-polar है, mu is equal to zero है, ये एक non-polar है, ठीक है न, non-polar कैसे पता चला भाईया, zero dipole है, इसका, इसका, वो बना सकते हैं क्या आपन, regionating structure, तो carbon है, double bond हो है, double bond हो है, भाई स सब यहाँ पर loan pair है, यहाँ पर loan pair है, यहाँ पर loan pair है, बहुत जल्दी हम इसका regionating structure आपको बता रहे हैं, कि दोस्त, oxygen है, high density से आगे flow हो जाएगा, high density सो low density की तरफ यह आगे आएगा loan pair, तो सर, carbon 5 bond नहीं बना पाए, इसलिए ये bond तो उनना पड़ेगा, so next structure आपके पास यह जा सकता है, carbon 2 यहाँ पर 2 तो था ही triple bond हो गया, और यहाँ पर 2 single bond O minus हो गया, donor पर plus, acceptor पर minus हो गया, ठीक है, जहाँ पर 1 bond बना है, वहाँ पर 3 loan pair आएगा, 1, 2, 3, और जहाँ पर 3 bond pair बना है, वहाँ पर 1 loan pair आएगा, carbon की 4 bond बने है, 4 bond बने थे, उस पर कोई भी नहीं आएग बेटा, carbon triple bond हो, यहाँ पर O minus, यहाँ पर O plus, बेटा, यहाँ पर loan pair है, यहाँ पर 3, 3 bond है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्या, हो गया, carbon dieg side आपके पास हो गया, इसके बाहर NCRT एक line नहीं है, न था, न होगा, सो मैं आपको बो दोस्त, यहाँ पर पूरा NCRT बढ़ाता हूं, यूट्यूग पर, ठीक है न, NCRT बेस्ट, और जो की selection के लिए ज़र रहत है, ठीक है, basics clarity के लिए, और सारी चीजों के लिए, कोटा classroom course के लिए, और मज़ेदार के लिए, दोस्त, वहाँ प्लस पर लेना पढ़ेंगे, easily selection होता है, चलिए, अब आज आता हूं मैं आपको, यह हो गया carbon dioxide, now carbon monoxide, carbon dioxide मतलब compounds of the carbon तो हो गया, आइए silicon की बात कर लेते हैं, और silicon के compounds में सबसे पहले आपको पढ़ना है बेटा, silicon dioxide, जैसे carbon dioxide पढ़ा है, उसी तरह दो silicon dioxide, थोड़ा rest कर लेंगा, नहीं, बि silicon dioxide में, बिटा, इसको हम SiO2 बोल सकते हैं, क्या, जैसे CO2 था, वैसे SiO2 हो गया, इसको प्यार से silika भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, silika, ठीक है, silika, इसको हम commonly known as silika, अब silika जो है, SiO2 जो है, इसके तीन crystalline form होते हैं, ठीक है, silika के three crystalline forms are formed, three crystalline forms of silika, ठीक है न, इसको है, silika के three crystalline forms होते हैं, पहला होता है, आपके पास beta-quartz, पहला क्या होता है, दूसरा क्या होता है, दोस्त, आपके पास, crystal ballite, दूसरा क्या होता है, crystal ballite, और तीसरा क्या होता है, आपके पास, tridymite, again, NCRT में दिया हुआ है, अच्छा, क्वार्ट जो है, वो PZO electric material बन मिलता है, यहाँ पर पता ने, PZO electric metal, ठीक है न, PZO electric, मतलब, estress देने के बाद, PZO electric material का मतलब होता है, estress देने के बाद, उसमें estress estrain पढ़ते हैं, हाँ, force का एक तरह का component है, ठीक है न, चलिए, उतना detail में नहीं जाएंगे, क्वाट जो है, वो PZO electric metal के लिए, इस्तमाल क किया जाता है, used as a PZO electric material, अब इसको समझने के लिए, दोस्त, आप एक बार Google कर लिजेगा, estress देने के बाद, compound material के अंदर आपके पास, used as a PZO electric material, मैं आपके सामने ही PZO electric material कर लेता हूँ, ना मेरे काम का है, ना आपके काम का है, बढ़ समझने के लिए ज़रवत है, wait, one second, PZO electric, P-I-Z-E-O, PZO electric meaning, ठीक है, बेटा, PZO electric क्या होता है, कि जब आप mechanical stress डालते हैं, stress समझो ना, stress डालने पर, electricity develop हो जाती है, मतब चार्ज डेवलप हो जाता है, that is PZO electric, ठीक है, चार्ज डेवलप करने के बहुत सारे तरीके हैं, ठीक है ना, उसी में से, जब stress डालते हो, तो जब चार्ज आएगा, उसी को हम PZO electric कहते हैं, used as a PZO electric material, साइध आपके syllabus में नहीं है, यह, I don't know, ठीक है, अब यह जो है, जो, यह सारे जो है, वो inter-convertible है, all these three crystalline forms are inter-convertible, these crystalline forms are, these crystalline forms are inter-convertible, इसको हम क्या बोलते हैं, दोस्त, inter-convertible, these crystalline forms are inter-convertible, आए, inter-convertible, अब आते हैं, अब आते हैं, दोस्त, यह जो silika है, SIO2, यह जो silika है, SIO2, इस पर क्या होता है, this is a covalent 3D network, यह जो silika है, SIO2, यह जो है, यह है, आपके पास covalent 3D network, इसका structure बनाऊँगा, structure बनाऊँगा, पहले structure के बारे में explain कर रहा हो, सो यह covalent 3D network है, जिसमें, each silicon is covalently bonded, each silicon is covalently bonded, each silicon is covalently bonded in a tetrahedral manner, each silicon is covalently bonded in a tetrahedral manner to 4 oxygen atom, तो बेटा, 4 oxygen atom, each silicon is covalently bonded in a tetrahedral manner to 4 oxygen atom, आईए, इसी चीज़ का मैं थोड़ा structure बनाके बताता हूँ, कि कैसे covalent 3D network, जैसे मा लिज़ें, यह silicon है, अड़े यार, फिर से pain खतम हो गया, आच्छा, आपके पास structures महुच रहे, सॉरी, इसके पास short notes जा रहे हैं न, आप लोग telegram में, मैं short notes डाल चुका हूँ, ठीक है न, यह black वाला short notes भी मैं डाल देता हूँ, और normal short notes भी मैं डाल देता हूँ, जो, इलेक्ट्रिक, digital short notes जिसकों मोलते हैं, electronic short notes या फिर digital short notes, ठीक है न, आइपैड short notes जिसकों मोलते हैं, ठीक है, और वो बहुत viral हो रहा है, मेरे एक PDF पे मैंने देखा था, कि एक लाख views हो गए थे, टेलिग्राम पे, किसी एक PDF पे, पुराने PDF है, सो एक लाख लोगों तक पहुच आ है वो, क्योंड टेलिग्राम के थुरू, तो that's amazing, इसका मदब काफी content gap है, बच्चों में और टीचर्स में, तो देना चाहिए, तो वही मैंने दे रहा हूँ, चलिए, आईए, silicon dioxide में क्या होता है, जैसे माल लीजिए silicon है, ये covalently bonded होता है, ये covalently bonded होता है, चार oxygen atoms है, आगे फिर से ये silicon जो है, ये फिर से covalently bonded होता है, चार oxygen atoms है, silicon जो है, वो covalently bonded होता है, चार oxygen atoms है, ठीक है, silicon O, silicon O, ने, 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 यहाँ पर सीधा आजाएगा, फिर O, फिर silicon, फिर यहाँ पर आजाएगा, ये आगे ये आगे ये आगे ठीक है फिर oxygen फिर बेटा आपके पास आजाएगा silicon फिर oxygen फिर आएगा silicon फिर आएगा oxygen फिर आएगा silicon फिर आएगा oxygen फिर आएगा silicon फिर आएगा oxygen फिर आएगा silicon फिर आगे फिर दोस यहां पे आजाएगा oxygen फिर दोस यहां पे आजाएगा oxygen फिर और आगे इधर, आगे इधर, आगे इधर, आगे इधर oxygen, मतलब यह फिर 3D network है, सब तरफ फैलता चला जाएगा, सब तरफ बेटा आगे की तरफ silicon oxygen, silicon oxygen ऐसे जूरता चला जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, फिर बेटा oxygen है, फिर बेटा यहाँ oxygen है, आईए, so this is a coval 3D network, in which silicon atom is covalently band bonded to 4 other oxygen atom, silicon atom बेटा, covalently bonded होता है, 4 other oxygen atom से, ठीक है, आपको यह समझ में आ रहा है, कि यह एक 8-membered ring है, यह समझ में आ रहा है, कि सर यहाँ पे, this is a 8-membered ring, with alternate silicon and oxygen atom, with alternate alternate silicon and oxygen atom, यह एक 8-membered ring है, जो silicon और oxygen atom से alternate bonded है, अब देखना, SiO2 जो है, इसमें SiO bond है, ठीक है, यह इसका जो bond energy होता है, बहुत हाई होता है, तो SiO bond has very high bond enthalpy, जल्दी टूटे गा नहीं, कितना भी heat दे दो, तो चुकी SiO bond का enthalpy बहुत जादा है, तो इसका मतलब SiO2 बहुत strong होगा, जल्दी टूटे गा नहीं, तो भाई साम अगर जल्दी टूटे गा नहीं, तो इसलिए reaction नहीं करता है, So SiO2 do not react, why? Because SiO2 के जो अंदर के bonds है, वो बहुत strong है, तो SiO bond जो है, उसकी bond enthalpy बहुत जादा है, आईए, SiO bond enthalpy, silicon oxygen, silicon oxygen bond enthalpy is very high, silicon oxygen bond enthalpy बहुत high है, So SiO2 is almost non-reactive, SiO2 जो है, वो almost बेटा non-reactive है, अब आते हैं, SiO2 generally compound से react नहीं करता है, बहुत special and बहुत high temperature पे SiO2 दो चीजों से react करता है, और इसकी reaction कई बार पूछी जा चुकी है, SiO2 reacts with HF and NaOH, SiO2 जो है, वो HF and NaOH से react करता है, SiO2 reacts with HF and NaOH, आईए, अब आते हैं, तो आपका जो SiO2 है, वो एक बार मैं उसकी HF से reaction कराऊँगा, एक बार मैं उसकी NaOH से reaction कराऊँगा, तो आईए मैं आपको बताता हूँ, SiF4 बनता है, कह यहाँ पे Si plus 4 है, यहाँ पे F minus है, तो Si plus 4 और F minus में SiF4 बन जाता है, और बेटा यहाँ पे twice of water निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, Si plus 4 है, NaOH है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, this is Na2SiO3, sodium silicate की form में बनेगा, आगे मैं आपको बहुत डीटेल में silicate में पढ़ाने वाला हूँ, तो यह दो, ऐसे reaction है, पहला वाला तो मैंने बता दिया, प्लस और माइनस के combination से, दूसरा वाला एक तरह से रचना पड़ेगा, SIO2 generally reaction नहीं करता है, बट very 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 high temperature पे दो प्रोड़क्ट से, दो compound से reaction करेगा, that is HFN, NaOH, अच्छा, जो silica gel है, अगर आप कोई जूते वगर खरीते हैं, shoes, तो आप जब जाते हैं, तो वो pack करके देता है, जब आप घर लाते हो, तो pack करके, घर बेजते हैं, आप देखोंगे, छोटा सा एक silica gel का packet होता है, या फिर आप जूते खरीतो, या फिर उलन कोई भी चीज खरीतो, या फिर कोई भी electronics की समान खरीतो, तो वहाँ पर वो silica gel के packet उसमें रखके देते हैं, पता है क्यों, silica gel जो है, वो drying agent की तरह काम करता है, वो क्या करता है, कि अगर moisture है आसपास, तो उसको absorb कर लेगा, तो अगर मान लीजे, जूते में moisture आगया, तो आपका जूता खराब हो सकता है, में भी लेदर का हो, खराब हो सकता है उलन में पानी आगया, मौश्यर आगया तो खराब हो सकता है महक हो सकती है तो वो सारी चीज़े जहां पे पानी नहीं रहना चाहिए वहां पे हम silica gel इस्तेमाल कर लेते हैं जिससे कि वो मौश्यर एब्सर्ब कर ले और drying agent की तरह इस्तेमाल हो जाए तो silica gel, यही silica होता है इसी का gel, silica gel is used as drying agent silica gel जो है वो drying agent की तरह इस्तेमाल करते है silica gel is used as a drying agent ठीक है, clear है तो आपके पास silica gel हो गया मलब silica हो गया silicon का जो compounds होता है वो silica होता है आपके पास silicones silica हो गया आप सिलिकोन और फिर लास्ट सिलिकेट्स चलिए तो सिलिकोन पर आ जाते हैं एकदम NCRT लाइन बाइन आपको यहाँ पर मिलेगा मैं कोई डबल ट्रिपल चौबर बापत नहीं करना वालों को बहुत नौलिज देने नहीं आया हूं हाँ सिर जग गया है तो इसको थोड़ा सा समय दीजिए वह जब आएगा तो इतना रोर करेगा कि दुनिया देखेगी फिर सब डरने लगेंगे केमिस्ट्री की बात कर रहा हूं फिसलिकोंस एक सिंपल बात है इसलिकों स क्या होता है एक और गयनो सिलिकन पॉलिमर है जिसमें कारबन भी आएगा कारबन इसलिए क्योंकि और गयनिक का मतलब भी कारबन हो गया 99% organic compound carbon से मिले हैं तो organosilicon polymer silicones क्या है this is a organosilicon polymer organosilicon polymer ठीक है न having R2SiO organosilicon polymer having R2SiO as repeating unit अगर आपके पास R2SiO repeating unit है ठीक है न तो इसी को हम कहते है R called silicones इसको हम क्या कहते है बटा R called silicones इसको हम silicones का नाम देते हैं आए समझते है it is represented as ठीक है न इसको हम silicones कहते है represented as represented as RnSiCl4-n it is represented as RnSiCl4-n RnSiCl4-n आए एक एक करके मैं बताता हूँ organosilicon polymer जिसमें R2SiO unit है silicones कहते है इसको हम इस तरह से represent करते है आए समझते है न जिससे माल लिजे आपके पास क्या है CH3Cl है जिससे माल लिजे आपके पास क्या है CH3Cl इसके reaction में कराता हूँ बेटा किस से silicon से CH3Cl alkyl halide होगे silicon से reaction करा जेता हूँ in the presence of copper powder आपको पता है copper powder किस powder की presence में कराते हैं वो पूछा गया था कि silicon बनाने के लिए आप तो alkyl halide होगे silicon की reaction करा होगे in the presence of copper powder और अच्छा खासा 570 Kelvin लेते हैं carbon family का है silicon के बनाने है चार तो दो bond तो SiCl2 ले लेता है क्योंकि हम इसमें दो मोल लेंगे इसके SiCl2 समझा गया चलो ठीक है सर और दो bond जो है वो methyl ले लेता है CH3 whole toys क्योंकि दो methyl भी हमारे पास तो silicon के चार bond होगे अब ये silicon's नहीं है हमने क्या बनाया पहले polymer बनाया एक compound से दो compound आपके पास long chain बन गया ठीक है अब मैंने इसमें क्या किया है दोस्त वाटर निकाल दिया मैं सोरी वाटर डाल दिया अब देखो आपके पास सब्सक्राइब करेंगे तो आप देखेंगे क्या यह सी एच थरी होल ट्वाइस एसाई ओएच होल ट्वाइस आ रहा है कि नहीं आ रहा है और रहा है सब्सक्राइब यहां पर आपको बताना चाहते है इन सारी को एक्सपेंड करके लिखिए यह जो सारे सियल सी ओएच से रिप्लेस हो जाएंगे यह तो बड़ी सिंपल सी कंडिशन है अब क्या करता हूं दोस्त देखो यहां पर सिलिकॉन है ओ प्लेसे आपके पास मिथाईल है नीचे आपके पास मिथाईल है नीचे में पास मिथाईल है लेफ्ट में आपके पास OH है, राइट में आपके पास OH है similarly बेटा, सिलिकॉन है, उपर आपके पास मिथाईल है, नीचे आपके पास मिथाईल है लेफ्ट में आपके पास OH है, राइट में आपके पास OH है OH-OH से दोस्ट ये water का removal हो जाता है, this is OH-OH water का removal दूसरा कंडिशनेशन रगेन वॉटर का यहां से रिमूवल हो गया है तीसरा आपके पास यह वॉटर का रिमूवल फिर से कर दिया गया है था अब देखोगे तो अगर मैं वॉटर का रिमूवल करने के बाद जो प्रोड़क्ट बनाता हूँ सो दोस्ति यही तो है ऑक्सीज फिर सिलिकॉन, उपर मिथाइल, नीचे मिथाइल, फिर से ऑक्सीजन, फिर सिलिकॉन, उपर मिथाइल, नीचे मिथाइल, फिर से ऑक्सीजन, फिर से सिलिकॉन, उपर मिथाइल, नीचे मिथाइल and so on, ऐसा बेटा वाटर निकलने के बाद होता रहेगा कोई परिशानी नहीं ह ऐसा water निकलने के बाद इस तरह से बेटा एक oxygen ऐसे जूरता रहेगा कोई परिशानी नहीं है अब जैसे ही यह हुआ अब जैसे ही यह हुआ बेटा यहां पर देखेंगे यह हो जाएगा और इसमें आप repeating unit देखें तो क्या यही हमारा repeating unit है this one this one is the repeating unit oxygen के साथ yes so this one is the repeating unit C3 मतलब SI उपर मिठायल नीचे मिठायल और सामने oxygen this is the repeating unit in silicons यह हमारे पास repeating unit है silicons के अंदर so यह repeating unit है silicons के अंदर these are the repeating units in silicons ला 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 लिखे लिया आपने क्या हमने क्या है कि सर हमने इलकाइल हालाइट लिया फिर हमने सिलिकॉन लिया copper powder के presence में heat कर देना है तो आपके पास CL CL वाले polymer बन जाएगे water डालो OH OH बन जाएगा पानी निकालो silicone's बन जाएगा and these are the repeating units जिसको ऐसे polymer जिसमें ये repeating unit है silicone's CH3 CH3 left in oxygen right in oxygen ये silicone's हो गए ठीक है से इसके बाहर न आपको silicone's NCRT में है न पूछा जाएगा ठीक है पढ़ानी के लिए मैं फिर बोल रहों बहुत सारे हैं but NCRT stick करी in organic chemistry में चली अब आज आते हैं आपके पास silicates वैसे तो दो silicates भी आपके पास नहीं है NCRT में but ये पढ़ना जरूरी है out of the NCRT जो मलब silicate के खाली intro दिया हुआ है तो अगर आप video end करना चाहते हैं तो कर सकते हैं लेकिन आप पढ़ना चाहते हैं तो इसको complete कर लिजे 10 minute लोगा चलिए आईए तो तो silicic acid आपको मैंने पढ़ाय हुआ है H4SiO4 जब मैंने silicone का hydration करा रहा था तो sir अगर SiO4 लिख सकते हैं या फिर उसको आप SiO4 या फिर SiO4 लिख सकते हैं अगर इसी का derivative होता है इसी को हम silicates कहते हैं जो basic units है जो basic unit है तो basic unit होता है आपके पास SiO4-4 इस आरदब basic units अब आप मुझे बताएंगे SiO4-4 में silicone है बेटा O- है यहाँ O- है यहाँ पर O- है यही तो होगा और सिलिस्तिक unit होता तो सारी – H+, ले लेते SiOHOHOHOHOH बन जाता ठीक है sir बेटे कितने sigma bond दिख रहे हैं सर जी 4 sigma bond दिख रहा है कौन से hybridization होता है तो बेटा आपको SP3 hybridization दिख रहा है अगर SP3 hybridization है तो क्या दोस्त यह tetrahedral भी आपको दिख रहा है बिल्कुँ सही sir सो यहाँ पर हमारे पास SP3 hybridization होगा और आपके पास बेटा tetrahedral हो जाएगा NCRT में इससे जादा कुछ है नहीं This is what NCRT is बट अब हमें types of the silicate पढ़ना है short में पढ़ना है लेकिन अच्छे से पढ़ना है जिससे सवाल हो जाएं जो आते हैं तो अब आदे classification of silicate पे कि silicate की किन-किन चीजों पे classify किया गया है और कैसे कैसे किया गया examples क्या है, formula क्या है, charge क्या है So आइए types of silicate की बात करते है So आइए types of silicate की बात करते है types of the silicate आइए सबसे पहले मैं इसका trick बढ़ाऊंगा कि बेटा auto पे चड़े हो क्या हां जी तो auto पे मतलब ortho auto मतलब ortho auto पे बेटा पैरो से चड़ते हो ना बिल्कुल सर तो ortho पे पैरो क्या है आपके पास ट्रिक यहां पे लिखना चाहता हूँ auto, paro, auto पे चलते हो paro से चड़के बैठते हो फिर बेटा इन auto से उतरने के बाद cycle भी तो है auto से नीचे कहां जाओगे cycle तो cyclic ortho paro cycle फिर cycle जो होती है पुराने जमाने में बेटा देखते हो कि single chain वाली cycle साइकल आती थे single chain वाली cycle आती थी या फिर आप single chain या फिर simple आप बोली है चीक यह single chain सिलिकेट फिर आता है आपके पास डबल chain पूर्ट फिर sixth आता है आपके पास बेटा sheet silicate और फिर बेटा 7 आता है आपके पास 3D silicate ओ पी ऩाटो पे पैरो से cycle चल लेकिन पहले बेटा single chain की cycle आती थी, अब भाई साब double chain वाली cycle आप चला रहे हो, क्योंकि थोड़े से auto ज्यादा कमा रहे हो आप, और बेटा auto में अब आपके seat भी लगा हुआ है, seat मतलब SEAT वाला sheet, cycle पे seat भी है जिस पे आप बैठ सकते हो, और बेटा वहाँ से आप 3D view ले र silicate, ortho silicate के 3D तक, auto paro, cycle, single chain, double chain and sheet silicate and three types of the silicate यहाँ पर आगे, अब सबसे पहले हम पढ़ेंगे बेटा, ortho silicate के बारे में, यह ortho silicate क्या होता है, कैसे कैसे होता है, आए धेटिंग लगा दीजेगा, ortho silicate, अच्छा जी, ortho silicate, ortho silicate क्या होता है, समझते है, बेटा, ortho silicate मे है, the simplest, एक सेकंड, ortho silicate में क्या होता है, simplest silicate, ortho silicate क्या होता है, simplest silicate, which contains, simplest silicate, which contains, SIO4-4, tetrahedral unit, बेटा, SIO4-4, tetrahedral unit, जिसके पास होता है, उतको हम कहते है, ortho silicate, ortho silicate में आप देखेंगे, तियो हो जाएगा, सिलिकॉन, ऊपर जाएगा, बेटा, O-, left में जाएगा, O-, नीचे जाएगा, O-, right में जाएगा, O-, this is ortho silicate, थोड़ा tetrahedral का अगर मैं आपको feel दिलाऊ, थोड़ा tetrahedral का अगर मैं आपको feel, एक सेकेंड, थोड़ा tetrahedral का अग tetrahedral का, ठीक है न, feel आ रहा है, सिलिकॉन ऐसे अंदर धसा हुआ अगरा, और चार ऑक्सिजन ऐसे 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 बाहर मकडे के जाल की तर, tetrahedral feel आ रहा है, या फिर सिलिकॉन बीच में लग रहा होगा, तीन पैर ऐसे दिख रहे होंगे, एक ऊपर की तरफ दिख रहा होगा, ठीक पहली नजर पर प्यार जाता कितना गलत concept आप देख पा रहे हो देखने से प्याव जाता है। ऐसों में में इक तॉप यू आन्यकुल कि तोंप व्यू की अक्सिजन से देख रहा हूं तो oxygen दिखेगा सबसे पहले पेटा टॉफ व्यू में आपको सबसे पहले oxygen दिखेगा बिल्कुली oxygen दिख गया अब oxygen की नीचे silicon पड़ा है oxygen के जस्ट नीचे silicon है तो silicon को हम डॉट से लिखते हैं ओ इस oxygen and dot is silicon कैसे पता चला अरे सब oxygen को देखो गे तो उसके जस्ट नीचे तो सर यह तीनों पेर इससे ऐसे आपको दिखाई दे रहें तीन oxygen आसे निकले पड़े और कुछ नहीं एक और मात चला है कि जितने भी उक्षव्य किने माइनर और यहाँ पर मीस चार्ज आप को और यहांब यहाँ इसका जो फॉर्मूला है वह इसना उस फॉर्मूला है ऊप रहे यह जा शकता है च्शाम में बेशिकली जदातर यह उनन यह दे कर पूछा जाता है, so top view आपको draw करना आना चाहिए, top view बेटा draw करना आना चाहिए, ठीक है, so ये simplest orthosilicate is the simplest silicate जो si o 4 minus 4 बोला जाता है, अब आपने ortho के बाद pyrosilicate, pyrosilicate क्या होता है, कि जब दो orthosilicate आपस में एक oxygen share कर रहा हो, silicon के पास 4 oxygen है, अगर एक oxygen common है, तो फिर उसको हम pyrosilicate बोलते हैं, यह orthosilicate हो गया, आगे आगया बेटा pyrosilicate, आएए pyrosilicate की बात करते हैं, pyrosilicate में क्या होता है, कि one oxygen atom is shared between basic tetrahedral units SiO4-4, ठीक है न? आएए, one oxygen unit is shared between two SiO4-4 basic unit, चलिए, बिल्कुल सही है, आच्छा जी, clear है, कोई दिकत वाली बात नहीं है, आएए, अब आते हैं दोस्त, यहाँ पे यह सिलिकॉन है, यहाँ पे दोस्त O- है, यहाँ पे O- है, यहाँ पे O- है, यहाँ पे O- है, यहाँ पे O- है, अगर चौथा oxygen, मैं दो basic unit के बीच में share कर देता हूँ, कोई गुना है क्या, भाई, इसी को हम बोलते हैं, अब देखो, यह भी SiO4-4 है, वो भी SiO4-4, एक oxygen share कर लिया दोनों में, इसी को हम क्या बोलते हैं, pyrosilicate, ठीक है, अब देखे, pyrosilicate का मैं top view बनाऊंगा, समसे पहले, एक ठीक है Sir, लेफट वाले oxygen के नीचे silicon दिख गया, राइत वाले oxygen के नीचे यह silicon दिख गया, यह सिलकॉं, यह वाला silicon, अब यह silicon 3 oxygen से bonded है, बिलकुल ठीक है, तो Sir यह वाला oxygen, 3 oxygen से bonded है, यह नीचे ऐसे और यह आगे, ठीक है Sir, उसी तरह यह वाले की बात करते हैं, तो यह आच्छे लिखने के लिए डॉट-डॉट से मिला दीजी अच्छे लगने के लिए डॉट-डॉट-डॉट से मिला दीजी नहीं भी लगेगा तो उत्रहीं करेक्ट है। और कर देंगे तो भी साहिए है यहां पर दिख रहाएं कि दो जो basic unit है बिटा ऐसा यह 4-4 की बात करते हैं यहां पर अच्छा इहां पर आपके पास O- और यहां पर O- दीखना चाहिए, बिल्कुल, यह जो common है, आप देखिए इसका माइनस चार्ज खातम हो गया है, क्योंकि oxygen ने डो बना लिया, सिंगल बॉन्ट बना रहा है तभी तो उसको माइनस चाहिए पर डबल बना रहे तो उसका माइनस चाहिए अब इसका फॉर्मूला आप बता सकते हो क्या SI2 है ऑक्सीजन साथ है माइस चाहर्ज कितने हैं तीन इस पे तीन उस पे तो बेटा SI2O6-6 हो गया क्या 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 हु क्लीर है तो सर और ठो भी हो गया पायरो भी हो गया अब आ चाते हैं साइक्लिक सिलिकेट के ऊपर पहले में एक था अब यहाँ पर दू हो जाएगा तो यहां पर मैं आपको बताता हूँ मैं आपको टॉप वियू से समझाता हूँ कैसे तीन और दो ऑक्षिजन एटम शेर होगा आए क्या यह तॉप वियू है यह देखेगा ऊपर जाएगा यहां पर जाएगा ऑक्षिजन और यहां पर जाएगा ऑक्षिजन ठीक है ठीक है क्लियर है समझ में आ रहा है ओके अब यह आपके पास दिस इस दा टॉफ व्यू आफ वन अफ दो बेसिक यूट अब आते हैं यह फिर से यह देखेगा इसके दो ऑक्षिजन एटम हम शेर कर है ऐसे और ही इसे आप दोगा तो दोस्त यह वाला भी दोट धोली अटर त कोई परशाने वाल olan हुट नहीं है तो सड़ी ऐसा है इसके भी फिर से आप डॉट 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 बना दीजिए तो आप देख पाएंगे कि एक सिंगल ट्रहेडरल यूनिट के दो ऑक्सिजन एटम शेयर हो रहे हैं बेटा बनाने को मैं पांच सिलिकेट का भी साइकलिक बना सकता हूं बट इससे ज्यादा आपके काम का नहीं है यही पूछा जाता एक्जान में आपको देख रहा होगा इस सिलिकेट की बात करो तो देखो दो ऑक्सिजन एटम सियर चाइवले यहावले इस की बात करो तो दोंने रायट वाले यह सारे ऑक्सिजन एटम बेटा इसके शेयर है ठीक चाना इसका formula बताऊगे, क्या बेटे यहाँ पे 3 SI दिख रहा है, क्या यहाँ पे 3 SI दिख रहा है क्या बिल्कुल, उसके बाद आप देखेंगे, कि सर, SI 3 O 9 minus 5 दिख रहा है क्या, 3 oxygen और 5 minus charge, 1, 2, 3, 4, 5, SI 3 O 9 minus 5, अब SI 3 O 9 minus 6, ठीक है, चली, इसका general formula क्या होता है, minus 6 होगा, इसका general formula होता है दोस्त, general formula is equal to, SI 3 whole N minus 2 N, ठीक है न, इसका general formula होता है, SI 3 whole N minus 2 N, अब देखो के N 3 में तने कैसे minus 6 पे जाना, यहाँ पे N है न, 3 है, तो दोस्त, यह minus 2 N 6 चला जाएगा, ठीक है न, यह minus 6 कर लिजिए, थोड़ा अच्छे से, गन खतम हो गया, आईए, तो यह होगा दोस्त, आपके पास cyclic, जब 2 oxygen atom, एक cycle का formation कर रहा है, दो oxygen atom share हो रहा है, और cycle का formation कर रहा है, ठीक है, अब single chain silicate क्या होता है, यहाँ भी दो ही oxygen atom share हो रहा है, बट cycle का formation ना करके, वो open chain का formation कर लेता है, ठीक है, 2 oxygen atom of single tetrahedral unit is shared, यहाँ पे आगया, SI 3 whole N, माइनस 2 N, अब आते हैं, चलिए, यह माइनस 6 अच्छे से कर लिज़े आप, ठीक है, चलिए, आईए, अब आते हैं single chain silicate के उपर, single, फिर आजाता है बटा, chain, और फिर आपके पास आजाएगा single chain silicate, single chain, और फिर आपके पास आजाता हैं silicate, single chain silicate के उपर, आए, अब आते हैं दोस्त, यहाँ पे, कि each unit, each unit shares two oxygen atom, हर unit बेटा, दो oxygen atom share करता है, ठीक है, जैसे यहाँ पे आएएगे, so this is बेटा आपके पास oxygen, यह उपर आएगा oxygen, यहाँ पे minus चार, यहाँ पे left में आएगा oxygen, यहाँ पे right में जाएगा oxygen, यहाँ आपके पास एक single tetrahedral unit हुआ, यहाँ पे आपके पास single tetrahedral unit हुआ, clear बात है की नहीं है, ठीक है, नीचे आप जाएगे दोस्त, तो again आपके पास single tetrahedral unit हुआ क्या, आपके पास, यह ओ, यहाँ पे oxygen, यहाँ पे silicon, यहाँ पे oxygen, यहाँ पे oxygen, यहाँ पे फिर आपके पास दोस्त, यह दो तो oxygen atom share हो रहा है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पट क्या होता है, कि इस बार वो chain ना बनाके single silicate, बतलब chain के फॉर्म में, मतलब open chain के फॉर्म में, आगे इस तरह से रहता रहेगा, आगे इस तरह से रहता रहेगा, ठीक है, ओके, ओके, क्लियर, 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 कोई दिक्कत वाली बात नहीं, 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 है, जिन्दगी अब तुम है हो, यहाँ पे general formula क्या हो जाएगा, इस i3 whole n, minus 2n, exactly same, वहाँ पे cycle बन रहे है, यहाँ पे open chain बन रहे है, यह single chain हो गया, अब double chain क्या होता है, यह exactly same, दो बार repeat होता है, अब उसका structure मत पढ़िया, यह exactly same, दो बार repeat होता है, बस उसका structure मत पढ़िया, उसमें क्या होता है, कि 2 and double chain में, क्योंकि उसका structure बहुत ही, बहुत ही double chain silicate में, कि तो बहुत ही, वह हो जाएगा, मतलब, उसमें 2 and 3 oxygen atom share होता है, कैसे, या तो 2 हो सकता है, या तो 3 हो सकता है, but, some basic silicate units, some basic silicate units share 2 atoms, ठीक है, उसके बाद 3 में, some basic silicate units share 3 atom, तो इसमें क्या होता है, कंबिनेशन हो जाता है, इसलिए double chain में जाता है, मतलब, यही chain है, बस नीचे एक और layer और जुड़ जाएगा, तो जो नीचे वाला layer जुड़ता है, वो 3 atoms share करता है, ठीक है, उसके बाद, यहाँ पर आ जाएगा, कि सर्कुछ 2 और कुछ 3 silicate units share करते हैं, ठीक है, अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसका जो general formula है, वो हो करता है, या फिर NCRT में नहीं दिया है, क्योंकि बहुत complicated हो जाएगा, डबल चे, अब डबल चेन के बाद, आपके पास last, आपके पास sheet silicate आता है, sheet silicate में 3 oxygen atoms share होता है, और वो और भ्यानक सा, इसका 3 oxygen, बहुत भ्यानक ही इसका diagram बन जाता है, बनाने के लिए बना लेंगे, बट फिर वो time waste है आपके लिए, चलिए, general formula बस ध्यान रखिए, SI2 whole 5 whole N minus 2N, ठीक है, and last में आपके पास बेटा 3D silicate, 3D silicate कुछ नहीं होता है, वही Si2 होता है, ठीक है, Si2, all four oxygen shared, silicate, silica पढ़े हैं न, Si2, वही है, seat silicate, ठीक है, वही है, seat silicate, अब आता है, zeolite, बेटा, silikons के अंदर, अगर मैं कुछ alkyl group हटाके, aluminium डाल दू, उसी को zeolite कहते हैं, silicons के अंदर, नहीं, silicates के अंदर, यह Si2 के अंदर, आए, silicates हो गया, आए, geolite में, geolite वैसे हम hydrogen में पढ़ चुके हैं, when, when, aluminium atom, replace, fuse silicon atom, ठीक है न, in, 3D network of Si2, in, 3D network of Si2, alumino silicate is formed, alumino silicate is formed, it is called zeolite, इसको हम क्या बोलते हैं, बेटा, it is called zeolite, इसको हम zeolite कहते हैं, ठीक है न, जब aluminium atom, कुछ silicon atom को replace कर देता है, किस से, पूरे 3D network of Si2 से, उसको हम कहते हैं, geolite, कोई परिशानी वाली बात नहीं है, ठीक है, चलो, So next, यहाँ पर आपकी clarity आ गई है, होगे आपका carbon family खतम, and thankful, you can write thanks, वैसे गालिये देने के लिए 1000 लोग हैं, क्योंकि बढ़गा देते हैं कुछ लोग, but, कुछ लोग thankful भी हैं, majority, ठीक है, और दोस्त वहाँ पर, आ जाते हैं, कि, you can say thanks in the comments, ठीक है, क्योंकि आपकी block chemistry खतम हो आपके पास, खतम हो गया है, confused नहीं होना है, ठीक है, 12th का nitrogen, oxygen और halogen, आपको पता है, nitrogen 4 lecture लेगा, बढ़ा है, oxygen 3 lecture लेगा, और halogen और ये 2 lecture लेते हैं, मतब कुल मिलाके बेटा, hardly 8 lecture और चाहिए होगा, ठाकि आपका पूरा block के हम खतम हो जाएगा, ठीक है, metallurgy coordination, dnf block खतम, अप सोचो, hydrocarbon भी आपका start हो रहा है, और इधर inorganic भी चल रहा है, समय लेगा, ठीक है, again मैं repeat करूँगा, दोस्त, कि आप सब लोग, trust और आपको पता है, कि मैं 100% NCRT आपके सामने खोल के रख देता हूँ, और वो सारी research करके पढ़ाता हूँ, जो आपके PYQ में हो, पीट तो मेरा selection वही होगा, जो पिछले 10 साल पहले कुछ नहीं होता था, लेकिन अब selection बढ़ा है पता है क्यों, बहुत research content होता है, बहुत to the point बात की जाती है, वही नहीं जो सब लोग पढ़ा रहे हैं, वह पढ़ाने के लिए मेरे पास बेटा दिन बढ़ खड़ा हो जाऊँग आपको बढ़ा दूँगा, थोड़ा research करने में भी समय देता हूँ, थोड़ा इन सब चीज़ों में भी समय देता हूँ कि आपका भला और कैसे हो पाए, ठीक है, आपके doubts का अदलग से ख्याल रखता हूँ, उसके लिए भी पूरी proper planning है, again पहले नहीं बताऊँगा, करके फ फिर बताऊँगा, ठीक है, फिर आप बताना कैसे मजा आ रहा है, ठीक है, हशल करते रहिए, मजा करते रहिए, thank you so much.